हेलो फ्रेंड्स, Romanchak Tathya में आज आप सबको RT PCR test के बारे में बताने जा रहे हैं। RT PCR test यानी reverse transcription polymerase chain reaction test. इस टेस्ट में किसी भी वायरस के जेनेटिक मटेरियल को टेस्ट किया जाता है। कोरोना वायरस आरएनए वायरस है, यानी ये केवल आरएनए प्रोटीन से बना है। इसलिए कोरोना वायरस के आरएनए को पहले डीएनए में बदला जाता है। इस प्रक्रिया को रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। फिर इस डीएनए में चेन रिएक्शन करवाई जाती है। इस चेन रिएक्शन के ज़रिए सैंपल में कोरोना वायरस का पता लगाया जाता है। सीटी वैल्यू यानी आपके डीएनए में कितनी बार चेन रिएक्शन करवाई जाए जिससे वायरस के होने या ना होने की पुष्टि हो, इसे ही सीटी वैल्यू यानी साइकिल थ्रेशोल्ड कहते हैं। आईसीएमआर ने वायरस की पुष्टि के लिए ये संख्या 35 निर्धारित कर रखी है, यानी एक सैंपल में 35 बार ही ये रिएक्शन करवाना है। लोगों को ये भ्रम रहता है कि कम सीटी वैल्यू का मतलब कम संक्रमण, लेकिन सीटी वैल्यू का संक्रमण से एकदम उल्टा संबंध है, यानी सीटी वैल्यू जितनी कम संक्रमण उतना ही ज़्यादा, और सीटी वैल्यू जितनी ही ज़्यादा संक्रमण उतना ही कम। किसी भी सैंपल को पॉजिटिव या नेगेटिव मानने के लिए सीटी वैल्यू को आधार बनाया जाता है। फ़िलहाल आईसीएमआर ने सीटी वैल्यू 35 निर्धारित कर रखी है, यानी 35 और इससे कम सीटी वैल्यू के सभी सैंपल पॉजिटिव माने जाएंगे और 35 के ऊपर के सभी सैंपल नेगेटिव माने जाएंगे।